अब बात करते हैं गैर मामूली चीज़ों की। कौन सी गैर मामूली चीज़ें? ऐसी चीज़ें जो अचानक से आपके डेटा में आ जाएं और आपका डेटा कहे कि मैं तो काम नहीं करूँगा भाई, इनको पहले निकालो, ठीक है, और वो चीज़ें कहेंगे कि हमें क्यों निकाला। Then based on those concepts अगर आप गौर करें, आप सभी लोगों की हाइट अगर मेजर कर रहे हैं, बीच में एक खंबा लगा हुआ है उसकी भी हाइट आपने मेजर कर ली है, तो आपको भी पता है कि वो डेटा इंसानों के साथ नहीं मिलता। और इस तरह की और भी काफ़ी ज़्यादा इनकन्सिस्टेंसीज के साथ साथ आउटलायर्स जो हैं वो भी हमारे डेटा के अंदर आते रहते हैं। यानी कि ऐसा डेटा जो गैर मामूली डेटा है और उस डेटा का यहाँ पे आना बनता नहीं है लेकिन वो आ गया है, कैसे आया, क्यों आया, इनकी सारी वजूहात पे देखेंगे। इस लेक्चर के अंदर ए टू ज़ी हम देखेंगे आउटलायर्स क्या होते हैं, क्यों होते हैं, वो क्यों किस वजह से हमारे डेटा में आते हैं और कैसे हमने उनको हैंडल करना है using different kind of methods. और आज कुछ एडवांस मेथड्स भी हम देखने वाले हैं। सो लेट्स बिगिन। मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। आउटलायर्स के बारे में हम स्टार्ट करते हैं। आउटलायर्स ऑब्वियसली जैसे नाम जाहिर करता है, ऐसी चीज़ें होती हैं जो गैर मामूली होती हैं आपके डेटा में। आउटलायर्स क्या होते हैं? ऐसी चीज़ें जो आपके डेटा में बिल्कुल गैर मामूली तरीके से आ जाती हैं। गैर मामूली तरीका क्या होता है कि जैसा हम एक डेटा देखते हैं, सही है, ये वाला मैंने डेटा देखा, यहाँ पे लिखा है एक दो तीन चार पाँच छः, इस तरीके से डेटा आ रहा है। सडनली आठ के बाद डेटा के अंदर एक डेटा पॉइंट आ जाता है एक हज़ार आठ, फिर आता है नौ दस ग्यारह। अब आपको भी पता है कि ये गैर मामूली स्विफ्ट चेंज हमारे डेटा में कैसे आ गई। कोई भी हाइपोथेसिस ऐसे नहीं बताता कि डेटा का पैटर्न फ़ौरन से चेंज हो जाए, ठीक है, ऐसा हो ही नहीं सकता। ये कुछ वजह हैं जिनकी वजह से हो सकता है। या तो आपका डेटा कलेक्टर जो है उससे कोई मिस्टेक हुई है, सेकंड अगर मशीन आपकी डेटा कलेक्ट कर रही है तो आपके मशीन के अंदर कोई ना कोई ख़राबी पैदा हो गई है, ठीक है। अगर ये डेटा आपने कलेक्ट किया तो कोई टाइपोग्राफिक मिस्टेक हो सकती है। अगर ये ओरिजिनल डेटा भी है तो इसका मतलब है कि जिस चीज़ों का आप डेटा मेजर कर रहे हैं उन चीज़ों में कोई मसला हो सकता है। सो, इस वजह से आउटलायर्स हमारे डेटा में बहुत इंपॉर्टेंट किरदार अदा करते हैं। और आउटलायर्स की मिसाल ऐसे ही है, अक्सर औकात आपको भी पता है कि आपके जो शहर में टेम्परेचर होता है वो बीस से पैंतीस डिग्री के दरमियान होता है, ठीक है। और अगर अचानक से फॉर एग्जांपल पाकिस्तान की बात करते हैं, कुछ सिटीज़ ऐसे हैं जहाँ पे बीस से पैंतीस डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर जाता ही नहीं है, ठीक है, बीस से पैंतीस समर में टेम्परेचर होता है। लेकिन एक दिन आप सुबह को उठें और आपकी घड़ी आपको बता रही हो कि आपके या घड़ी या आपका मोबाइल बता रहा हो कि टेम्परेचर पचपन डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, which is actually an outlier, हो ही नहीं सकता ऐसा, ठीक है। अगर वही घड़ी आपको बता रही है कि 50 डिग्री हो रहा है और ख़बरों में भी बातचीत चल रही है कि जी 50 डिग्री टेम्परेचर हो गया, तो भी एक आउटलायर है, लेकिन वो हमें कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहा है। लेकिन अगर आप उठ रहे हैं और इतनी गर्मी नहीं है और आपको आपका फ़ोन बता रहा है कि जी तिरपन डिग्री सेंटीग्रेड आपका टेम्परेचर हो गया, वो भी एक आउटलायर है, लेकिन उसका मीनिंग कोई नहीं है। सो अगर मेजर टाइप देखी जाए तो आउटलायर्स एक ऐसा डेटा होता है जो अचानक से चेंज आ जाए आपके कंसिस्टेंट डेटा के अंदर, और वो अचानक चेंज आपको कोई मीनिंगफुल रिजल्ट भी दे सकती है और वो कोई गलती से भी आप ऐड कर सकते हैं। और आउटलायर्स को बेसिकली ज़्यादातर हम तरजीह देते हैं कि जैसे दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल, इसी तरह डेटा कलेक्टर गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है डेटा कलेक्टर। वो कौन होते हैं? वो डेटा साइंटिस्ट होते हैं बेसिकली। अब इन चीज़ों को हम और भी तफसील से देखते हैं। यहाँ पे आप चेक करें कि इनकंसिस्टेंसी के साथ साथ जब आउटलायर से हम डील करते हैं तो थोड़ा सा डिफरेंट सिनेरियो होता है। आउटलायर को सबसे पहले आइडेंटिफाई करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर डेटा में आउटलायर्स हैं तो पहली चीज़ Machine Learning का मॉडल सही से काम नहीं करेगा, ठीक है। दूसरी चीज़, ये सेंटर को अपनी तरफ खींचते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपका डेटा कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, ये आपकी सेंट्रल टेंडेंसी ख़ासतौर पे मीन है, तो जैसे ही आपके डेटा में एक आउटलायर यहाँ पे आएगा ना, फॉर एग्जांपल ये डेटा का सारे का सारा डेटा यहाँ पे था लेकिन एक पॉइंट यहाँ पे एक्स्ट्रा आ गया, तो ये क्या करेगा, उस मीन को उठा के अपनी तरफ खींच लेगा। तो जो मीन आपके पॉइंट से इतना दूर था वो अब उसकी तरफ खींचा चला गया, ये वाला मीन, ठीक है। और ये स्क्यूनेस का बाइस बनते हैं आपके डेटा में, स्क्यू कर देते हैं, स्क्यूनेस इन योर डेटा, ठीक है, योर डेटा। और इसकी वजह से अक्सर औकात आपके डेटा के रिजल्ट भी ख़राब होते हैं। रिजल्ट्स इसके, इसकी वजह से जो हैं वो आपके डेटा के रिजल्ट्स भी ख़राब होते हैं। मैंने पिछले लेक्चर्स में भी आपको बताया कि अगर आप आउटलायर्स की बात करें तो आउटलायर्स आपके मीन को अपनी तरफ खींच लेते हैं और इससे डेटा में स्क्यूनेस आ जाती है। अब स्क्यूनेस क्या करती है, आपके डेटा को ख़राब करती है, और डेटा जब ख़राब होगा Machine Learning ख़राब होगी, Machine Learning मॉडल ख़राब होगा, प्रेडिक्शन ख़राब होगी, प्रेडिक्शन ख़राब होगी तो आपके डिसीजन और रिपोर्टिंग ख़राब होगी। यानी कि डेटा को सफाई करने के लिए data preprocessing में आउटलायर्स को डील करना बहुत ज़रूरी है। अब आउटलायर्स को डील करते वक्त आपको किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। पहली चीज़ तो ये है कि यार हम जिन चीज़ जिनसे पंगा लेने जा रहे हैं उनके नामों के बारे में तो पता हो ना। सो अदर नेम्स या उल्टे नाम क्या हैं आउटलायर के। सबसे पहला नाम है आउटलायर, ठीक है, ये तो आपको पता होना चाहिए कि ये डेटा का आउटलायर है। नंबर टू, इसी का नाम में जो आता है वो है जनाब ये एक डेविएंट है, डेविएंट, ठीक है। अगर ज़्यादा होंगे तो ऐसे लगा देंगे, डेविएंस हो जाएगा। नंबर थ्री, इसका एक और नाम ये भी है कि आप इसको एबनॉर्मेलिटी भी बोल सकते हैं, एबनॉर्मेलिटी, मेलिटी इन डेटा, मेलिटीज, ठीक है, इन डेटा। फिर आप इसको एनोमेलस पॉइंट भी बोल सकते हैं। एनोमली क्या होता है? वो भी एक ऐसी इनकंसिस्टेंसी आपके डेटा के अंदर जो आपके डेटा को ख़राब करे। तो अगर एक पॉइंट पे है तो एनोमेलस पॉइंट्स बोल सक-, पॉइंट बोल सकते हैं, ज़्यादा पे तो एनोमेलस पॉइंट्स उसे कह सकते हैं, ठीक है। फिर इसका एक और इम्पोर्टेंट नाम है which is called aberrant, aberrant observations, aberrant observation, ठीक है, या ऑब्जर्वेशंस। ये कुछ इसके नाम हैं। इसके अलावा आपका डेटा में ख़राबियाँ पैदा करने के लिए इसके कई और नाम भी लोग रख सकते हैं, बट आउटलायर्स इज़ नथिंग, आपके डेटा के अंदर गैर मामूली इंक्लूजन है, ठीक है, पॉइंट्स की। अब नामों के बाद हमें आना चाहिए इनकी टाइप्स के ऊपर, ठीक है। अब देखते हैं टाइप्स कितनी किस्म की हैं। टाइप्स के अंदर अगर आउटलायर्स को आप देखें तो आपके पास बेसिकली पहली टाइप तो ये है कि ऐसा आउटलायर जो सिर्फ और सिर्फ एक वेरिएबल के अंदर हो, तो ऑब्वियसली इसको बोलेंगे यूनिवेरिएट, यूनिवेरिएट जो एक ही वेरिएबल के अंदर इनकंसिस्टेंसी आए, ठीक है। नंबर टू इज मल्टीवेरिएट, यानी कि ऐसा आउटलायर जो किस तरीके से आता है। से फॉर एग्जांपल आपके पास मल्टीपल वेरिएबल्स हैं, ये तीन चार आपके पास वेरिएबल्स हो गए। पहला वेरिएबल आपके पास अगर एज का हो गया, दूसरा नेम का हो गया, तीसरा आपके पास से फॉर एग्जांपल प्राइस का हो गया, और, आ, इसके बाद हो सकता है से फॉर एग्जांपल क्वांटिटी का हो गया, समथिंग लाइक दिस। तो अगर आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, हर एक रो सही जा रही है, लेकिन अचानक से एक रो पूरी की पूरी वो ऐसी वैल्यू दे रही है जो बाकी किसी के साथ नहीं मिलती, ठीक है, यानी कि किसी के साथ मिला के नहीं खाती। वो कहते हैं ना पंजाबी च कि ला के नहीं खाती, ये वो वाली पूरी की पूरी रो मिल जाए तो इसको बोलते हैं मल्टीवेरिएट आउटलायर, यानी कि एक ऐसा आउटलायर जो मल्टीपल वेरिएबल्स के थ्रू आपके पास आ रहा है, यानी कि हर एक वैल्यू इनकंसिस्टेंट साबित हो रही है। से फॉर एग्जांपल मैं आपको मिसाल देता हूँ, आप ट्रेन स्टेशन पे घूम रहे हैं, ट्रेन स्टेशन पे घूमते वक्त आपको भी पता है कि अगर देसी बच्चे होंगे ना, अगर आप पाकिस्तान के अंदर हैं, देसी बच्चे साढ़े वर्गे मतलब ब्राउन कलर के या थोड़े से गोरे भी हो जाएं, डजेंट मैटर, लेकिन वो इतने गोरे नहीं होंगे जितने गोरों के बच्चे गोरे होते हैं। आपको भी पता है आप स्टेशन पे जा रहे हैं और कोई गोरे बच्चे अगर अचानक से उस स्टेशन पे घूम रहे होंगे तो वो ऑब्वियसली एक नज़र जाएगी ये, ये पाकिस्तानी नहीं लग रहे, ये कोई फॉरेनर्स हैं, तो वो बेसिकली हमारी कम्युनिटी में एक आउटलायर है। इसी तरीके से जैसे हम आते हैं यहाँ पे गोरों के अंदर तो ये सारे चिटे चिटे फिर रहे होते हैं, हमारे जैसे बीच में मैले फिर रहे होते हैं, मैले मीन्स ब्राउन, इससे कोई ऑफेंडेड ना हो।
तो हम जैसे लोग जो हैं वो यहाँ पे आउटलायर होंगे। इसकी एक और मिसाल मैं आपको दे देता हूँ कि वो बात की जाती है ना एक कि जहाँ पे सारे एक जैसे हों और कोई एक चीज़ डिफरेंट नज़र आए उसको हम आउटलायर बोलते हैं, यानी कि ये हम में से नहीं है। समझ आ रही बात की? और पंजाबी माइयाँ भी अक्सर कह देनी आने ना कि तू तो साडा है ही नहीं, तो वो भी आप समझ सकते हैं। जब बच्चा को गलती करता है उसे जब आउटलायर बना देते हैं, इसका मतलब है हमारा तुमसे कोई लिंक नहीं है, तुम हम में से हो ही नहीं, ठीक है। इसकी एक और मिसाल देता हूँ, अगर वो ब्राउन ब्राउन बच्चे स्टेशन पे घूम रहे होंगे तो आपको मसला नहीं होगा। जैसे कोई फॉरेनर बच्चा आएगा फ़ौरन से देखेंगे कि यार ये हमारा है नहीं, माशाल्लाह कितना प्यारा है, इसकी आंखें कितनी बिल्ली हैं, ठीक है, समथिंग लाइक that, बाल कितने ब्राउन हैं, बाकी छोड़ो इसके बाबा को देखो, इसकी मम्मा को देखो। So these kind of things happen, naturally happen होती हैं। इसी तरीके से अगर पूरा दरख्त या आप कह लें फॉर एग्जांपल एक, एक आपका किनुओं का बाग है, किनुओं के बाग के अंदर अगर एक, एक स्पेसिफिक आम का भी पेड़ आ जाएगा ना वहाँ पे किनुओं के बाग के अंदर, तो बेसिकली वहाँ पे आउटलायर होगा। इसी तरीके से आपने गंदम की फसल लगाई है, उसके अंदर अगर कोई और पौधा उग आएगा तो वहाँ का आउटलायर होगा। सो ऐसी, ऐसी चीज़ जो कम्युनिटी से बिल्कुल सेपरेट होती है उसे हम आउटलायर बोलते हैं। होपफुली समझ आ गई होगी। अब चलते हैं हम आउटलायर की मल्टीपल टाइप्स पे। सो, मैंने आपको यूनिवेरिएट बताया, मल्टीवेरिएट बताया। फिर एक ऐसा आउटलायर होता है, आउटलायर की टाइप, जिसे हम ग्लोबल आउटलायर बोलते हैं, ठीक है। ग्लोबल आउटलायर ये ऐसा आउटलायर होता है जो पूरे डेटा सेट में ही होता है, ठीक है। मतलब ये नहीं है कि आपने एक पॉइंट पे से देख लिया एंड that's it, नहीं, ये पूरे डेटा सेट में ही आउटलायर है। से फॉर एग्जांपल आपका पूरे का पूरा कॉलम भी एक आउटलायर हो सकता है, ठीक है, based on the data set के अगर आप डेटा को देखेंगे ये मिलता ही नहीं है, ये कोई अलहदा ही हमने क्वांटिटी ले ली है। फिर इसके बाद आता है जनाब पॉइंट आउटलायर, एक ऐसा आउटलायर जो सिर्फ एक पॉइंट पे जाके है, ठीक है। वो यूनिवेरिएट भी हो सकता है कि यूनिवेरिएट में जाते जाते एक पॉइंट ख़राब हो जाए, वो मल्टीवेरिएट भी हो सकता है कि मल्टी वेरिएबल्स में जाते जाते एक रो ख़राब हो जाए, तो ये होता है पॉइंट आउटलायर। ग्लोबल आउटलायर क्या है कि जब भी यहाँ पे फॉर एग्जांपल किसी एक स्पेसिफिक चीज़ का नाम आ रहा है, ये बिल्कुल हमें डिफरेंट वैल्यू दे रही है, तो इसको बोलते हैं ग्लोबल आउटलायर। पूरे डेटा सेट में आपका ऐसा काम होगा, ठीक है। अब एक होता है लोकल आउटलायर। लोकल आउटलायर ये एक ऐसा आउटलायर होता है, मैं आपको एक क्लस्टर बना के दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे ये ग्रीन पॉइंट्स का आउट क्लस्टर बनाता हूँ। क्लस्टर का मतलब होता है ग्रुप, कि मेरे पास तीन किस्म के ग्रुप्स हैं, रेड, ग्रीन एंड ब्लू। ये मेरे पास तीन किस्म के ग्रुप्स हो गए, ठीक है, ये तीन किस्म के ग्रुप हो गए। अब अगर मैं ग्रीन के पास पास ये वाला कलर लगाऊं तो मैंने तो इसे इस वजह से ग्रीन में ऐड किया क्योंकि ये ग्रीनिश दिख रहा है, लेकिन है ये थोड़ा सा येलोइश भी, ठीक है। सो ग्रीन वालों से थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन बाकियों से बहुत डिफरेंट है, तो इस वजह से हमने इस क्लस्टर में से डाल दिया। लेकिन इसकी सारी प्रॉपर्टीज़ इसके साथ नहीं मिलती, कुछ कुछ मिलती हैं, ठीक है। सो वी कैन से कि ये बिल्कुल हटके है, but in a local span. Local क्या होगा कि ये जितने भी ग्रीन वाले हैं ना, ये इसमें से हट के है बिल्कुल। मैं अगर थोड़ा सा जूम इन करूं तो शायद मैं आपको दिखा पाऊँ कि इसमें इतना फ़र्क नहीं है, बट क्लस्टरिंग के बेस पे हमने इसको यहाँ पे डाल दिया। ऑन दी अदर साइड ये इनसे डिफरेंट है। So this is called local outlier, ठीक है। फिर अगली बात आती है आपके जनाब लोकल आउटलायर के बाद, that is contextual, contextual outlier, यानी कि एक ऐसा आउटलायर जो कॉन्टेक्स्ट की बेस पे आउटलायर बना है, यानी कि इसके कॉन्टेक्स्ट में आया है कि ये वो आउटलायर हैं जो सिर्फ एक क्लस्टर में होते हैं। सो, ये जो कॉन्टेक्चुअल आउटलायर है ये बेसिकली आपके एक क्लस्टर में है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट की वजह से ये आउटलायर गिने जा रहे हैं। यानी कि हम इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ की बेस पे तो इन्हें ले रहे हैं, लेकिन अगर कॉन्टेक्स्ट देखा जाए, स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज़ देखी जाए तो ये यहाँ पे आ नहीं सकते, ठीक है। It should be in another separate cluster, ठीक है। मिसाल के तौर पे आपके घर में अगर मेहमान आ गए हैं, मेहमानों के जो बच्चे हैं ऑब्वियसली वो आपकी फैमिली तो नहीं होंगे, लेकिन गेस्ट होंगे, वो आपके साथ रह सकते हैं, खेल सकते हैं, लेकिन वो वहाँ पे बस नहीं सकते, ठीक है। सो वो कहते हैं ना तीन दिन का मेहमान होता है, सो समथिंग लाइक दैट। आप उसको कुछ देर के लिए अपने पास मिला सकते हैं, लेकिन they can not stay there for longer time, या they can not actually live there for longer time. तो मेहमान मेहमान ही होता है, फैमिली फैमिली होती है। सो इस वजह से आउटलायर ने आउटलायर ही रहना, लेकिन कॉन्टेक्स्ट की बेस पे आप उसे कह सकते हैं कि ये हम में है, मतलब एक वो कहते हैं ना कि मुहावरतन हम कह देंगे कि ये हम में से हैं, लेकिन but they are actually not really the family members. तो इनको बोलते हैं कॉन्टेक्चुअल आउटलायर्स। ऑब्वियसली डेटा के अंदर थोड़ा सा सिनेरियो डिफरेंट होगा, we will see that, but contextual outlier हमारे पास आ गए। फिर कुछ होते हैं पीरियोडिक आउटलायर और कुछ और किस्म के भी आउटलायर्स होते हैं, we will see them later on. But now I am going to share my screen कि अगर आप आउटलायर्स के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो ऑब्वियसली codanics डॉट कॉम की वेबसाइट पे अगर आप जाएंगे, बुक्स के अंदर जाएंगे, ए बी सी ऑफ स्टैटिस्टिक्स में जाएंगे, तो यहाँ पे जाने के बाद आपके पास हमारी बुक जो है वो इस तरीके से सामने आ जाएगी। आपने क्या करना है, आउटलायर्स एंड मिसिंग वैल्यूज़ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे ये आउटलायर्स आ जाएंगे, टाइप्स ऑफ आउटलायर्स आ जाएंगे, जितनी भी टाइप्स हैं, कुछ मैंने आपको बता दी हैं। आपने कलेक्टिव, रिकरेंट एंड पीरियोडिक, इन तीनों को खुद से पढ़ना है, ठीक है। So this is another assignment for you. अब आपने क्या करना है, जितनी भी टाइप्स हैं आउटलायर्स की, इसकी एक एक एग्जाम्पल आपने बनानी। जो इनरोल्ड स्टूडेंट हैं उनके लिए ये छोटी सी असाइनमेंट है that you have to make an Make kind of assignment on these types, ठीक है। ओके, अब आप अगर गौर करें कॉजेज ऑफ आउटलायर्स कौन-कौन से होते हैं। एक तो डेटा एंट्री की एरर, ठीक है, यानी कि जो डेटा एंटर कर रहा है उसकी कोई एरर हो जाती है। सेकंड एरर होती है मेजरमेंट एरर, कि जिस बंदे ने डेटा को मेजर किया है वो ही एरर का सबब बन गया। से फॉर एग्जांपल डेटा एंट्री में अगर आपके डेटा में एज वेरिएबल है और किसी ने एज को 100 साल की जगह 1000 साल लिख दिया तो ऑब्वियसली यार ये आउटलायर है, ठीक है। सेम here कि अगर आपके डेटा में हाइट वेरिएबल है तो और किसी ने हाइट को 5 फीट की जगह 50 फीट मेजर कर दिया है तो ये भी एक मेजरमेंट एरर की वजह से ये आउटलायर है, ठीक हो गया। फिर आता है एक्सपेरिमेंटल एरर। एक्सपेरिमेंटल एरर्स की वजह से आउटलायर कौन से होते हैं? डेटा को एक्सपेरिमेंट करते वक्त किसी ह्यूमन एरर की वजह से आउटलायर होना। फॉर एग्जांपल एक वेट आपका वेरिएबल है और किसी ने वेट को 50 केजी की जगह 500 केजी लिख दी है। ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि 500 केजी का कोई इंसान हो, अगर होगा तो वो Guinness book of world record के अंदर उनकी एंट्री होनी ज़रूरी है, I would say, क्योंकि ये बहुत बड़ी एक डिफ्रेंशिएशन है, डिफरेंट ह्यूमन बींग्स ऐसे नहीं हो सकता, 500 किलो का नहीं हो सकता। सो, फिर आता है इंटेंशनल आउटलायर्स, ऐसे आउटलायर जो गलती से नहीं बल्कि इंटेंशन की वजह से किसी ने रखे हों, ठीक है, इंटेंशनली आउटलायर्स डाल दिए। फॉर एग्जांपल अगर आपके डेटा में एज वेरिएबल और किसी ने 100 साल की जगह 1000 साल ऐड कर दिया और जानबूझ के किया है, अक्सर औकात होता है ना कि आप किसी से कहते हैं यार डेटा कलेक्ट करना मेरा सर्वे, और वो आपका जिगरी यार है, बट वो नहीं चाहता कि आप पास हों, या आपके रिश्तेदारों को आप कहते हैं कि सर्वे फिल कर दें, मेरी रिसर्च इस पे मैटर करती है, वो आपको सर्वे तो फिल कर देते हैं लेकिन गलती फिल कर देते हैं कि आ फेल हुए, ठीक है। वो होते हैं ना कुछ लोग नेगेटिव सोचते हैं, नेगेटिव करते हैं, तो इंटेंशंस उनकी क्या होती हैं, गलत होती हैं आपके लिए, लेकिन वो कहते हैं हाँ सर्वे हो गया फिल, ओके है भाई हमारी तरफ से कर दी, मैंने तो 20 लोगों से और भी करवाया। तो उनका मकसद ये होता है कि जानबूझ के गलत डेटा देना, या उनकी बुरी इंटेंशन नहीं है लेकिन वो अनइंटेंशनली इंटेंशंस को बुरा कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल वो कहते हैं कि यार ठीक है इसको मैं येस और नो पे क्लिक कर दूंगा, या मैं इसको कह दूंगा कि बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा काम किया, तो वो बेसिकली अपनी वैल्यूज़ को नहीं इनपुट दे रहे होते, फीडबैक नहीं दे रहे होते। So these kind of outliers are actually occur in different kind of data set as well, intentional outliers. Then data processing की एरर्स भी होती हैं, ठीक है। से फॉर एग्जांपल जब आप डेटा को प्रोसेस कर रहे हैं ना, तो वहाँ पे भी डेटा में एरर आ सकती है कि आपने कोई इक्वेशन गलत लिख दी है। मिसाल के तौर पे आप ग्राम से किलोग्राम के अंदर किसी चीज़ को कन्वर्ट कर रहे हैं तो आपकी इक्वेशन गलत हो गई है, मतलब एक फीचर को बनाने के लिए आप जो कैलकुलेशन कर रहे हैं वो ही गलत है।
और वो आपको हज़ार हज़ार किलोग्राम का एक एक बंदे का वेट बता रहा है। So this is another error जो आपको रिमूव करनी है। फिर अगली आती है जनाब सैम्पलिंग एरर्स। सैम्पलिंग एरर्स कौन सी एरर्स होती हैं? ऐसी एरर्स कि जब आप सैंपल ले रहे हैं उस वक्त आपने डेटा गलत से फिट कर दिया, यानी कि या ऐसा भी हो सकता है कि आपसे बोला गया कि पाकिस्तान की आवाम आम पॉपुलेशन का डेटा लो और आप उठा के सारे उन बंदों का डेटा स्टार्ट कर दें वेट का जो सौ किलो से ऊपर है, तो ये सैम्पलिंग बाइस भी है और इसे सैम्पलिंग एरर भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि आपने ट्रू टू रिप्रेजेंटेटिव पॉपुलेशन का डेटा नहीं लिया, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव सैम्पल का, ठीक है। So that is why this error occur. फिर कुछ नेचुरल आउटलायर हो जाते हैं। नेचुरल आउटलायर के अंदर आप ऑब्वियसली डिफरेंट किस्म की एग्जांपल्स जो हैं वो आप देख सकते हैं। तो ये हमारे पास जनाब आला डाटा एंट्री की वजह से भी आ सकते हैं, मेजरमेंट एरर की वजह से भी आ सकते हैं, एक्सपेरिमेंटल एरर की वजह से भी, इंटेंशनल भी होते हैं, डेटा प्रोसेसिंग की वजह से भी आ जाते हैं, सैम्पलिंग एरर की वजह से भी, नेचुरल आउटलायर्स भी हो जाते हैं। There are many other outliers error. अब हमें इन आउटलायर्स को क्यों देखना ज़रूरी है, क्यों देखना ज़रूरी है? अब देखने के लिए ऑब्वियसली जब आप आउटलायर्स को स्टडी करना चाहेंगे, मैंने पहले भी आपको बताया कि आउटलायर्स आपको काफ़ी किस्म की इंफॉर्मेशन दे जाते हैं। नंबर वन, आउटलायर्स को देखना इस वजह से ज़रूरी है कि आपको ये हिडन क्लूज देते हैं, हिडन क्लूज कि डेटा में कौन कौन सी हिडन बातें या पैटर्न छुपे हैं। और ज़रूरी नहीं कि आउटलायर्स हमेशा गलत साबित हों, they can be really good for your understanding as well. कोई एक आउटलायर अक्सर औकात रिसर्च क्वेश्चन को भी अच्छा बना जाते हैं। सेकंड वन इज़ डेटा की क्वालिटी इन पे मैटर करती है, इस वजह से आपको इनकी केयर करनी चाहिए, ठीक है। और हिडन क्लूज को ये अच्छा भी बना देते, अक्सर औकात ख़राब भी कर देते, that's why we need to care. Third one is इनका इम्पैक्ट बड़ा होता है। इम्पैक्ट को स्टडी करने के लिए जब आप काम करते हैं तो ये उन पे इम्पैक्टफुल साबित होते हैं। से फॉर एग्जांपल आपने एज और फेयर का डेटा चेक करना है और आउटलायर की वजह से अस्सी साल के बाबा जी, बाबा जी जो हैं टाइटैनिक के डेटा में या किसी भी डेटा में, उनका जो किराया है वो आप बता रहे हैं कि इन्होंने सात सौ पे किया है, ठीक है, क्योंकि ये दोनों एक्सट्रीम वैल्यूज़ हैं। तो इम्पैक्ट की वजह से, यानी कि अगर आउटलायर को इससे भी बड़ा है हमारे पास तो वो मीन को उठा के अस्सी की तरफ ले आएगा instead of twenty nine. So that is why we need to care about the impact of one variable on another. फिर better decision, better modelling, better everything, we need to have to, we need to deal with outliers. Model, decisions, decisions and different kind of analysis. We need to be very careful about outliers. और not but last but not the least is visualization में ख़राबी पैदा करते हैं। अगर आउटलायर्स होंगे ना तो आपका डेटा डिंगा चिब्बा, मतलब टेढ़ा मेढ़ा आपके पास प्लॉट देगा, यानी कि स्क्यूड प्लॉट आएंगे लाइक दिस।
अगर आप आउटलायर रिमूव करते हैं तो इस तरीके से आ जाएंगे, ठीक है। So this is how you can actually handle, you can actually think about कि आपके पास आउटलायर्स कितनी, uh, क्यों क्यों केयर करना उनकी ज़रूरी है। मैं स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ और यहाँ पे अगर गौर करें तो ये सारे पॉइंट्स मैंने यहाँ पे दिए हुए हैं। डेटा की quality, impact analysis, better decision making, better models, better insights, better data visualization, better story telling, better data products and better data science, ठीक है। तो ये दस पॉइंट्स आपके लिए ज़रूरी हैं कि क्यों हमने आउटलायर्स को डील करना है। ठीक हो गया, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, राइट? ओके, अब आउटलायर्स को किस तरीके से आप डिटेक्ट करते हैं और रिमूव कैसे करते हैं, ठीक है। So there are many methods out there, जिनमें से z score method है, iqr method है, डी बी स्कैन मेथड है, isolation forest, local outlier, फिर elliptic envelope, one class S V M. There are many other methods of outlier removal. लेकिन जो मशहूर ज़माना है ये ऊपर वाले दो, z score and I Q R, हम इनको गौर से देखेंगे और फिर के मीन्स क्लस्टरिंग जो एक मेथड है इसको गौर से देखेंगे। ये तीन मेथड हम देखने वाले हैं इस, इस एग्जाम्पल के अंदर और हम आउटलायर्स को फाइंड आउट करके उनको रिमूव करना सीखेंगे। सो जी स्क्वायर मेथड में क्या होता है, आप x minus mu divided by जो आपका सिग्मा स्मॉल लेटर है, ये इस इक्वेशन को आप फॉलो करते हैं, ठीक है। ये इक्वेशन क्या करती है, इसमें आपके पास जो z स्कोर है वो आप कैलकुलेट करते हैं और उसकी बेस पे आप डिफाइन कर सकते हैं कि आपका z थ्रेशोल्ड कितना है। एंड then आपके पास zero, minus one, minus two, minus three, फिर वन, टू, थ्री, इसकी बेस पे आप आउटलायर्स को डिटेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। और ये मैंने बुक में थोड़ी सी चेंज करनी है, दैट्स एन एरर कि आप अपनी आ, समझ की बेस पे आउटलायर्स का थ्रेशोल्ड रखते हैं। ज़रूर ज़रूर यूजुअली होता है माइनस थ्री और थ्री से ऊपर जो वैल्यूज़ होंगी उनको हम आउटलायर कहते हैं। तो ये जो मैंने यहाँ पे एग्जांपल्स दिए हैं, this is little bit wrong, मैं इसको करेक्ट कर दूंगा। सो जी स्कोर एग्जाम्पल को आप python के अंदर भी देख सकते हैं और डिफरेंट अदर सॉफ्टवेयर्स के अंदर भी देख सकते हैं। आई क्यू आर को भी python के अंदर भी देख सकते हैं, डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स के अंदर भी। And then you can also see K means clustering in different softwares and also in Python. तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ये तीनों आउटलायर्स किस तरीके से हम डिटेक्ट करते हैं और तीन मेथड्स के थ्रू हम कैसे आउटलायर्स को रिमूव भी करेंगे। से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक डेटा है, ठीक है। डेटा को अगर मैं प्लॉट करता हूँ इस तरीके से, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, ये मेरे पास इसका सेंटर है, इसको मैं बोलता हूँ ज़ीरो, ठीक है। और अगर मैं इसी को यहाँ से ऐसे प्लॉट करूँ, फिर यहाँ से दूसरा भी इस तरीके से प्लॉट करूँ, यहाँ से तीसरा भी इस तरीके से प्लॉट करूँ, और अगर आप इसको समझें कि ये वन है, ये माइनस वन है, ये माइनस टू, माइनस थ्री, ये है टू और थ्री, और ये जी स्कोर्स हैं आपके बेसिकली वन टू थ्री, ये जी स्कोर है, ठीक है। अब आपको भी पता है कि जी स्कोर का ये वाला जो शेडेड एरिया है ये वन और माइनस वन के दरमियान है, ठीक है, और इसमें अच्छा खासा डेटा आपका आता है, जो मेरी पिछली एग्जांपल्स में मैंने आपको बताया। फिर जी स्कोर जब टू होगा तो आपके पास जो डेटा है वो इतना आ जाएगा। फिर जी स्कोर जब थ्री होगा तो डेटा सारे का सारा आ जाएगा, लेकिन there are some points left. तो ये आपने चूज़ करना है कि माइनस थ्री और प्लस थ्री के ऊपर या उससे नीचे आपने आउटलायर्स को डिक्लेयर करना है या टू पॉइंट फाइव से नीचे डिक्लेयर करना है। सो आप थ्रेशोल्ड बताते हैं कि मेरे डेटा का लेस देन माइनस थ्री जो पॉइंट होगा जी स्कोर का उसको मैंने रिमूव कर देना है, या ग्रेटर देन प्लस थ्री जो होगा मैंने उसको रिमूव कर देना है। तो ये दो एक्सट्रीम्स आप डिफाइन करते हैं, ठीक है, जी स्कोर मेथड के अंदर। And then this method will help you to remove outlier. और अक्सर औकात जब आप जी स्कोर मेथड को स्टडी कर रहे होते हैं तो you should be very careful about many things. मैं भी आपको समझाता हूँ किस तरीके से। Just give me one second. ये आपके सामने एक मैं डायग्राम लेके आया हूँ, अभी इसको देखते हैं पहले। यहाँ पे अगर आप गौर करें, so detecting outlier with Z score, अगर आपका डेटा ये येलो शेडेड एरिया में आ रहा है तो माइनस वन और वन के दरमियान दरमियान ये डेटा है जी स्कोर का। कैसे कैलकुलेट करते हैं, मैंने आपको इक्वेशन उसकी बता दी पहले। Equation of Z score is somehow like this, ठीक है, x minus mu over sigma. So अगर हम इसको गौर करें तो जी स्कोर तो कैलकुलेट हो जाएगा हमारे पास, लेकिन अगर हमारे पास येलो शेडेड रीजन में डेटा आ रहा है तो दिस इज़ नॉट अनयूजुअल, मतलब ये अनयूजुअल नहीं है, ज़्यादातर डेटा यहीं पे आना चाहिए, ठीक है। लेकिन जैसे माइनस टू और टू के दरमियान के बाद हम एक्सट्रीम्स देखेंगे, यानी इस रीजन से बाहर, इस रीजन से जब हम बाहर देखेंगे, इस बॉक्स से बाहर, तो हमारा डेटा मॉडरेटली अनयूजुअल है। तो इसका मतलब है हम आउटलायर्स को यहाँ से भी देख सकते हैं। लेकिन अक्स-, अक्सर औकात माइनस थ्री और प्लस थ्री की एक्सट्रीम्स के बाहर जो डेटा होता है उसे बोला जाता है कि ये आउटलायर्स हैं, but you need to be very careful about that, ठीक है। तो इस वजह से जी स्कोर हमारे पास मैटर करता है। हम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि जी स्कोर की बेस पे माइनस थ्री से कम और प्लस थ्री से जो ज़्यादा वाला डेटा है उसके अलावा बाकी डेटा जो है उसको हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। तो ये आउटलायर फ्री डेटा होगा, आउटलायर फ्री डेटा, ठीक है। और इसकी एग्जांपल अब मैं आपको दिखाता हूँ।
एग्जाम्पल के लिए चलते हैं अपने वी एस कोड के ऊपर। मैं स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। यहाँ पे मैं इनकन्सिस्टिव इनकन्सिस्टेंसी वाले को बंद करता हूँ and then we can create a new notebook outliers dot I P Y N B. ये हमारे पास नंबर फोर आ गई। तो इसके ऊपर हम आउटलायर्स की एग्जांपल्स देखते हैं। मैं ऑब्वियसली जो हमारी बुक के अंदर एग्जांपल मैंने लिखी हुई हैं मैं उसी को कॉपी पेस्ट करता हूँ ताकि आपको एक दफ़ा समझा सकूँ। यहाँ पे आ जाएं आप। तो ये हमारे पास जनाब एक हमने कर्नल साहब सेलेक्ट कर लिए हैं। एज का डेटा हमारे पास ये है सारे का सारा डेटा, ठीक है। और हमने क्या किया है, इस डेटा का मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट कर लिया है, these two things. क्यों? क्योंकि हमने ये वाली इक्वेशन इससे बनानी है। कौन सी इक्वेशन है ये? ये वही इक्वेशन है जो यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। इस इक्वेशन के ये पैरामीटर हैं, हमने सिंपली क्या किया है, इस इक्वेशन को यहाँ पे डेवलप कर लिया मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन की बेस पे, ठीक है। एज डेटा का जो डेटा है हमारे पास minus mean over standard deviation. तो ये हमें स्टैंडर्डाइजेशन का मेथड भी है, जी स्कोर स्टैंडर्डाइजेशन भी इसे बोल सकते हैं। इसके थ्रू आपके पास जी स्कोर आ जाता है और उसकी बेस पे आप इधर उधर वाले रिमूव कर लेते हैं। But we will actually talk about this later on. For now I would say कि स्टेप टू तक अगर हम इसको देखें तो हमारे पास ये कुछ इस तरीके से डेटा डॉट हेड, ये हमारे पास डेटा बनता है। अगर आप गौर करें तो 20, 21, 22, 23, 24, ये मैंने तकरीबन सारी की सारी नहीं लिखी, मैं सारी की सारी अगर लिखूं तो ये it would be like this, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28। अगर आप गौर करें 30 तक ठीक आ रहा है और 50 एक्स्ट्रा लग रहा है। तो मुझे ये लग रहा है देखते ही कि ये 50 आउटलायर है। तो मैं क्या करूँगा, अब 50 जो है हमारे डेटा में which you can see here, इसके अलावा अब मैं क्या करता हूँ, मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करता हूँ, ये इक्वेशन में फिट करता हूँ। मैंने क्या किया, अब ये वाला जो मेरे पास स्टैंडर्ड डेविएशन के बाद जी स्कोर्स आ गए, सभी के डेटा के जी स्कोर्स आ गए। अब मैं क्या करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कि जी स्कोर्स के साथ डेटा को कैसे प्रिंट आउट किया जा सकता है। डेटा डॉट हेड, तो हमने जी स्कोर कैलकुलेट करके ना उनकी वैल्यू साथ में दे दी, ठीक है। एक नया कॉलम ऐड किया और जी स्कोर के नाम से ये वाली इक्वेशन फिट कर दी, हमारे पास जी स्कोर आ गए। अब हमने अगला काम क्या करना है, अगर आप गौर करें जी स्कोर के ऊपर, तो मैं अगर सारा डेटा डालूँ यहाँ पे तो 50 का जी स्कोर 3 से ऊपर है, ठीक है, 50 का जी स्कोर 3 से ऊपर है, ये बात माइंड में रखिएगा। अब जी स्कोर 3 से ऊपर का मतलब क्या है, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ दोबारा से तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे पहले डेटा को सिंपली फिट इन कर रहे हैं कि ये डेटा विदाउट आउटलायर्स है। फिर हम क्या कर रहे हैं, हम डेटा को क्या कर रहे हैं, आउट सॉरी विद आउटलायर्स, और फिर हम करते हैं जी स्कोर की बेस पे 3 थ्रेशोल्ड है, तो हम क्या कहेंगे डेटा जो तीन से ज़्यादा है। इसकी बेस पे हम फिर अपने डेटा को यहाँ पे फ़िल्टर कर लेते हैं। हमने आउटलायर्स यहाँ पे प्रिंट किए, फिर हमने क्या किया, आउटलायर्स को रिमूव कर दिया। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे चलता है। ये मैंने अपने आउटलायर्स के बिना डेटा देख लिया, मतलब आउटलायर्स के साथ सारे के सारे डेटा और उनके जी स्कोर प्रिंट कर दिए। फिर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे करता हूँ जनाब अपना आउटलायर सिर्फ कौन से हैं, ये इसने मुझे बता दिया कि ये जो एक पॉइंट है पचास, ये आउटलायर है। अब हमने अगले स्टेप में इसे रिमूव करना है। वी कैन रिमूव किस बेस पे, हम कहेंगे कि डेटा, डेटा में जहाँ पे Z score is less than and equal to three, सिर्फ वो डेटा लो, बाकी सारे निकाल दो और प्रिंट कर दो डेटा को। एंड here you go, पचास के बगैर सारा डेटा आ गया। यानी कि जो एक आउटलायर था पचास, उसके बगैर हमने डेटा को यहाँ पे प्लॉट कर दिया। ठीक है, तो आप चेक कर सकते हैं कि हमारे पास ये वाला पचास जो था ये एक आउटलायर था। And this is how you can actually see the whole code here. तो ये सारे के सारा कोड यहाँ पे मैंने दिया हुआ है। अब, अब ये तो मैंने खुद से इक्वेशन बनाई, इसके अलावा आप साइपाई स्टैट्स की लाइब्रेरी जो है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं साइपाई वाला यहाँ पे कोड प्लेस करता हूँ एंड here you go. आपके पास नमपाई और एस स्टैट्स आपने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। यहाँ पे आपने डेटा अपना लिया है, तो यहाँ पे मैंने एक डिफरेंट आउटलायर एक सौ दस रखा हुआ है जानबूझ के। यहाँ से हमने क्या किया, हमने कैलकुलेट किया है Z score for each data point और उसके लिए स्टैट्स का जी स्कोर फंक्शन हमने यूज़ किया। ये वाले स्टैट से जी स्कोर फंक्शन यूज़ कर लिया। देन हमने थ्रेशोल्ड टू पॉइंट फाइव रखा है, आप थ्री भी रख सकते हैं, इट्स अप टू यू। मैंने जानबूझ के थ्रू टू पॉइंट फाइव रखा है और इस थ्रेशोल्ड की बेस पे आप आउटलायर्स को रिमूव कर लेते हैं सिंपली। सो नीचे वही प्रिंट की कमांड है सारी की सारी, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास डेटा जो है उसका विद आउटलायर्स, ये डेटा का आउटलायर और ये डेटा विदाउट आउटलायर, यानी कि एक सौ दस हमारे पास आउटलायर है और कहाँ पे है, ये नौ इंडेक्स पे मौजूद है, इंडेक्स नंबर नाइन पे। And if you look into it correctly, zero one two three four five six seven eight nine, ये इंडेक्स नंबर नाइन पे था। हमने क्या किया, इसको इंडेक्स की बेस पे हमने डेटा को रिमूव कर दिया, आउटलायर से पाक कर दिया। सिंपली z score method इस तरीके से काम करता है। फिर हमारे पास आता है एक iqr method, जिसमें हमने अच्छी खासी बहस की है पिछले लेक्चर्स के अंदर भी। ये होता है इंटर क्वार्टाइल रेंज, यानी कि आप एक डेटा को चार हिस्सों में तकसीम करते हैं, I Q one, Q two, Q three and Q four, और आप आई क्यू आर की बेस पे Q three minus Q one जो है उसकी बेस पे डेटा में से आउटलायर्स जो हैं वो निकाल देते हैं। सो अगर आप पिछले काफ़ी दिनों से मेरे साथ ये चीज़ें सीख रहे हैं तो आपको पता होगा iqr method मैंने पहले भी पढ़ाया हुआ है। So I am not really going into the detail, तो इस वजह से मैं सिंपली आपको ये बताऊंगा कि ये पांडास की और नमपाई की लाइब्रेरी पकड़ें, 25 से पचहत्तर फ़ीसद तक का डेटा जो है उसको आपने सेलेक्ट करना है। आई क्यू आर रेंज को 1.5 से मल्टीप्लाई करने के बाद आप आपके आउटलायर जो हैं उन्हें रिमूव कर देंगे। सो सिंपली मैंने iqr method यहाँ पे लगा के आउटलायर रिमूव कर दिया एंड here you go, 50 के बगैर डेटा आ गया। ये जो 50 था ये आउटलायर था बाय द वे, ठीक है। सो आप में से कितने लोगों को iqr method का पहले पता है? अगर नहीं पता तो मैं इस पर आपको नई जो वीडियो है वो दे सकता हूँ। ओके, सो आप में से काफ़ी लोगों को आउटलायर्स का पता है, इस वजह से मैं उस पर ज़्यादा बात नहीं कर रहा, लेकिन अगर आप कहेंगे तो मैं इंटरक्वार्टाइल रेंज आपको बना के दिखा दूंगा। But now I can only say one thing about interquartile range कि आप क्या करते हैं, आप डेटा को चार हिस्सों में तकसीम करते हैं। चार हिस्सों में तकसीम करने के बाद आप डेटा के क्वार्टाइल्स जो हैं उनको गिनते हैं and then you can actually identify an outlier. और ये बॉक्स प्लॉट के थ्रू भी हो सकता है, ये सिंपल डिफरेंट टेक्निक्स के थ्रू भी हो सकता है, it's totally up to you. For example मेरे पास ये सारे का सारा डेटा है, इसके मैंने चार हिस्से बनाए, वन टू थ्री और फोर। ये इक्वल चार होने चाहिए, अगर थोड़े बहुत डिफरेंट हो गए हैं सो सॉरी फॉर दैट। ये चार हिस्से हो गए, ठीक है। सेंटर इसका जो होता है वो मीडियन होता है और ये आपकी इंटरक्वार्टाइल रेंज होती है सेंटर वाली, ठीक है। यानी कि आपका पचास फीसद डेटा यहाँ पे आ रहा होता है। सो, अगर मैं इसको डायग्रामेटिकली आपको समझाऊं so it would be something like, let me copy the diagram here. So आपके पास जो iqr method की बेस पे होगा it would look like this, ठीक है। आपका सारा डेटा ये क्यू वन होगा उसका, अगर बॉक्स प्लॉट बनाएं ये क्यू वन है, ये क्यू थ्री है, तो ये ट्वेंटी फिफ्थ परसेंटाइल है, ये पचहत्तर परसेंटाइल है, इसको बोलते हैं आई क्यू आर। और आई क्यू आर के राइट साइड पे अगर आप 1.5 से इसे मल्टीप्लाई करें और लेफ्ट साइड पे 1.5 पे मल्टीप्लाई करें तो आपके पास ये वाली रेंज आ जाती है। इस रेंज के बाहर जो डेटा होगा इसको हम बोलते हैं आउटलायर, ठीक है। सो ये वही रेंज को हमने ड्रॉ करके आई क्यू आर को 1.5 से मल्टीप्लाई करके ये आउटलायर देखें, यानी कि डेटा की इस रेंज के बाहर जो चीज़ होगी उसे हम आउटलायर बोलेंगे। और इसी चीज़ को हमने शो किया है अपनी नोटबुक के अंदर, here, ठीक है, ए, यहाँ पे हमने आई क्यू आर फाइंड किया और आई क्यू आर के साथ 1.5 को मल्टीप्लाई करके हमने आउटलायर्स को रिमूव कर दिया। So that was the second method. अब चलते हैं थर्ड मेथड की तरफ, which is called K means clustering. और के मीन्स क्लस्टरिंग की बेस पे हम कैसे आउटलायर्स को रिमूव करते हैं। और अगर मैं इसको कोड को यहाँ पे पेस्ट करूँ then I can actually teach you कि किस तरीके से ये के मीन्स क्लस्टरिंग काम करती है। सबसे पहले ये जी हमने के मीन्स एस के लर्न्स लाइब्रेरी से, एस के लर्न लाइब्रेरी से क्लस्टर इंपोर्ट किए और क्लस्टर के अंदर के मीन्स क्लस्टरिंग हमने इस तरीके से ये फंक्शन जो है इसको बुला लिया। हमने अपना डेटा का सैंपल ये बना लिया, दो दो तीन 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 चार तीस तीस इकतीस इकतीस बत्तीस बत्तीस, ये हमने बना लिया, ठीक है। यानी कि ये क्लस्टर्स हमने बनाने के लिए ये डेटा को बना लिया, टू डायमेंशनल डेटा हमने कर लिया। हम क्या करते हैं अब, हम के मीन्स मॉडल की बेस पे दो क्लस्टर बना लेते हैं, ठीक है। के मीन्स क्लस्टरिंग होती क्या है, अगर मैं आपको समझाऊं तो यहाँ पे आपका सारा डेटा जो है अगर आप उसे क्लस्टर्स की बेस पे कन्वर्ट कर दें, यानी कि एक डेटा को एक जैसी वैल्यूज़ की बेस पे क्लस्टर्स में कन्वर्ट कर दें, ये जो क्लस्टर्स हैं, ठीक है। अब इन क्लस्टर्स में कन्वर्ट करने के बाद अगर कोई चीज़ क्लस्टर में आ गई हो और वो इस क्लस्टर के सेंटर पॉइंट, जिसको हम सेंट्रॉइड बोलते हैं, उससे उसका डिस्टेंस बाकी सब पॉइंट से बहुत ज़्यादा हो और उसकी रेंज इतनी ज़्यादा हो कि वो उसको आउटलायर डिक्लेयर कर दे, यानी कि ये इसका सेंट्रॉइड से बाकी पॉइंट्स का है, ये उससे दो गुना से भी ज़्यादा है, ये और सम अदर पैरामीटर आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो यहाँ पे पॉइंट है बाकी पॉइंट से काफ़ी दूर है, यानी कि जो सेंट्रॉइड है आपका उस क्लस्टर का उससे काफ़ी दूर है। इस डिस्टेंस की बेस पे हम आउटलायर्स को डिटेक्ट करते हैं और ये डिस्टेंस जो होता है from centre to the maximum point, यानी कि एक क्लस्टर के सेंटर से मैक्सिमम पॉइंट का डिस्टेंस, उसकी बेस पे हम आउटलायर को रिमूव करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया, दो क्लस्टर बनाए पूरे डेटा के और हमने डेटा पे ये फिट कर दिया मॉडल, ठीक है। फिर हमने क्या किया, हमने डेटा को प्रिडिक्ट किया, उसके क्लस्टर्स को प्रिडिक्ट किया, and then what we did, हमने एक, अ, specific outlier based clustering algorithm को रन किया, and then we can say कि जी अगर लेबल जो है वो ज़ीरो आता है, यानी कि ये किसी क्लस्टर में नहीं है, then we can actually say कि ये डेटा जो है विदाउट आउटलायर है, ठीक है। और ये बेसिकली के मीन्स क्लस्टरिंग का मेथड ऐसे काम करता है कि आप साइकिट लर्न के थ्रू पूरे के पूरे डेटा को क्लस्टर्स में कन्वर्ट कर देते हैं और फिर क्लस्टर्स के बाद आप क्या करते हैं, लेबल्स उसके प्रेडिक्ट कर लेते हैं पूरे डेटा के, और आप उस डेटा के लेबल प्रेडिक्ट करने के बाद आप क्या करते हैं, डेटा के अंदर से लेबल्स की बेस पे अपने लेबल की क्वांटिटी, यानी कि कौन से क्लस्टर के अंदर वो डेटा आ रहा है, उसकी बेस पे आप आउटलायर को रिमूव कर देते हैं। अगर वो किसी भी क्लस्टर में नहीं जाता तब भी आउटलायर है, और अगर सभी से थोड़ा सा डिस्टेंस पे है तो तब भी वो एक आउटलायर कंसिडर होता है। दैट्स द थ्योरी। और इंशाल्लाह जब क्लस्टरिंग एल्गोरिथम पढ़ेंगे, खासतौर पे के मीन्स, मैं इसको और भी डिटेल में आपको समझाने वाला हूँ। सो अगर मैं इसको रन करूँ यहाँ पे मेरे पास ये सारा डेटा है, ठीक है, और डेटा के अंदर जो आउटलायर्स आ रहे हैं these are तीस तीस इकतीस इकतीस बत्तीस बत्तीस, और इनके बगैर ये वाला डेटा जो है हमारे क्लस्टरिंग में आ गया। अगर आप गौर करें तो छोटे छोटे डेटा सेट थे हमारे, ये अचानक से तीस इकतीस बत्तीस आ गया। So that's why we can not actually consider them into our clusters. So simple सी यही बात है कि ये थोड़ा सा डिस्टेंस इनका बाकी क्लस्टर से दूर है। हमने क्लस्टर कितने बनाने हैं ये हम पे डिपेंड करता है। अगर मैंने यहाँ पे सिर्फ दो बनाने हैं तो वो दूसरे वाले इस क्लस्टर में नहीं आएंगे, बट इंशाल्लाह we will learn this in, uh, in actually, uh, in detailed way जब हम के मीन्स क्लस्टरिंग या क्लस्टरिंग को हम देखेंगे। सो, हम तीन मेथड्स के थ्रू हैंडल कर लेते हैं आउटलायर्स को, लेकिन आउटलायर्स को तरीक़ेकार और भी हैं हैंडल करने के। पहली चीज़ है कि आप आउटलायर्स को रिमूव ही कर दें, ठीक है। अगर मैं, सॉरी मेरी स्क्रीन आपके सामने नहीं शेयर हो रही थी, so I will go back K means clustering के अंदर, sorry for that, okay. So यहाँ पे के मीन्स क्लस्टरिंग के अंदर मैंने आपको ये दिखाया कि हमने इंपोर्ट की के मीन्स क्लस्टरिंग और यहाँ पे सैम्पल डेटा जो है हमने ले लिया, हमने क्लस्टर्स बना लिए यहाँ पे, and then we predict those data label की बेस पे हमने क्लस्टर्स को प्रिडिक्ट किया कि डेटा कितने क्लस्टर्स में आ सकता है, एंड then उसकी बेस पे हमने क्लस्टर्स के लेबल की बेस पे डिसाइड किया कि हाँ जी भाई डेटा का कौन कौन सा क्लस्टर है, and then based on those clusters हमने आउटलायर्स को पकड़ के निकाल दिया। सो यहाँ पे आप देखें कि डेटा है, ये आउटलायर है, ये आपके पास डेटा विदाउट आउटलायर्स है सिंपली, तो आउटलायर्स भी हमारे पास आ गए, डेटा में से हमने आउटलायर्स को रिमूव करके सिंपल डेटा भी लिख दिया। सो यूजुअली it happens जब आप के मीन्स क्लस्टरिंग को पढ़ेंगे तो आपको ये और भी समझ आ जाएगा, बट फॉर नाउ आप जी स्कोर और इंटर क्वार्टाइल रेंज पे फोकस कर सकते हैं। मैं वही बता रहा था कि अगर आप आउटलायर्स को हैंडल करना चाहते हैं तो there are five ways to handle outliers. पहला तरीका है रिमूव देम, बिल्कुल उन्हें निकाल के बाहर करें, ठीक है। दूसरा तरीका आपके पास क्या है? दूसरा तरीका है transform and use the binning values, ठीक है। उनको आप क्या करें, उनको ट्रांसफॉर्म कर दें, ठीक है। Outliers can be transform to bring them within a range like log transformation, जो मैं कल भी आपको बता रहा था, नॉर्मलाइजेशन एंड स्टैंडर्डाइजेशन क्या करती है, लॉग ट्रांसफॉर्म कर देती हैं चीज़ों को। आप लॉग से भी कर सकते हैं, there are other methods as well. तो वो क्या करेंगे, वो बेसिकली आपके बड़े डेटा को उस रेंज में ले आएंगे जो आपने स्केल करके लाना है। तो ज़रूरी नहीं है कि डेटा को रिमूव कर दें, पहले डेटा को स्केलिंग और नॉर्मलाइजेशन करके देखें कि आउटलायर्स ट्रांसफॉर्म होते हैं कि नहीं, ठीक है। फिर आप इम्प्यूट भी कर सकते हैं, आप आउटलायर्स को मीन, मीडियन या मॉड से रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि आप आउटलायर्स को रिमूव करने के बजाय उनको मिसिंग वैल्यूज़ तसव्वुर कर लें, ठीक है, and then you can impute them.
सही। तो आप आउटलायर्स को मिसिंग वैल्यू तसव्वुर कर लें और उनको इम्प्यूट कर लें, या आप सेपरेट ट्रीटमेंट के अंदर उन्हें यूज़ कर लें, यानी कि in some cases it's beneficial to treat outlier separately rather than removing और इम्प्यूटिंग देम, ठीक है। आप उन सारे के सारे आउटलायर्स को सेपरेट डेटा सेट में ले जाएं और उस पर Machine Learning का एल्गोरिथम सेपरेट लगा लें। फिर robust statistical method, there are many methods जो आउटलायर्स को कंसिडर करते हैं कि आन दे आउटलायर, हम खुद ही डील कर लेंगे। सो पांच मेथड मैंने आपको बताया आउटलायर्स को हैंडल करने के। सबसे पहला method removing the outliers, second one is transforming them using log transformation या standardization, third one is impute them as you impute missing values, number four is separating them in another algorithm, यानी कि उस डेटा को सेपरेट कर लें, and number five is robust statistical methods, ठीक है। ये पांच मेथड्स आपको अच्छे तरीके से आउटलायर्स को हैंडल करने का आइडिया दे सकते हैं। अब कंक्लूजन ये है कि आउटलायर्स जो हैं इनको रिमूव करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपका डेटा बहुत ख़राबी पैदा कर सकते हैं। अगर आउटलायर्स को आप अच्छे से डील ना करें तो इनकंसिस्टेंट रिजल्ट्स आपके पास आएंगे। And then outliers may be detected using a variety of methods including the percentile approach, IQR, z-score method and other methods जो हमने अभी तक देखे हैं। This is all about outliers. ये पूरे बुक का चैप्टर जो है इसके अंदर 6.1 जो है आपका ख़ास तौर पे छठा चैप्टर इस बुक का, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है लास्ट पे, आप वहाँ पे जाके 6.1 चैप्टर पे जाके टाइप्स ऑफ आउटलायर्स और बाकी चीज़ें देख सकते हैं। कुछ इसमें जो चीज़ें मैंने बताई हैं आपको वो मिस्टेक्स में हैं, I will improve them क्योंकि ये बेटा वर्जन है हमारी बुक का, और आप इसको डार्क मोड में भी देख सकते हैं, लाइट में भी। ये होगी डार्क, ये हो गया लाइट, ये होगी डार्क, ये हो गया लाइट, तो आपकी तस्वीरें भी बन जाएंगी। By the way this is just a thing. और दूसरी चीज़, अगर आप चाहें तो इसी बुक के अंदर सारे के सारे कोड्स मैंने अवेलेबल दिए हुए हैं, आपको यहाँ से मिल जाएंगे। और ये जो नोटबुक है, ये सारी की सारी नोटबुक भी आपको भी मिल जाएगी कि आउटलायर्स को कैसे रिमूव करना है। ओके जी, आउटलायर्स क्यों रिमूव नहीं करने ये भी मैंने आपको बताया, क्यों रिमूव करने ये भी बताया, और कौन कौन से तरीक़ों से डील करना है उनसे ये भी मैंने आपको बताया। अब इस एक आउटलायर के लेक्चर के बाद इंशाल्लाह we will repeat outlier detection when we will go to clustering methods. लेकिन अभी तक के लिए Z score and I Q R method is one of the best methods to use, या मीन मीडियन मॉड आप यूज़ कर लें या रोबस्ट स्टैटिस्टिकल मेथड को यूज़ कर लें। और यही चीज़ें बार बार मैं Machine Learning के एल्गोरिथम्स के अंदर भी लेके आऊँगा कि आउटलायर्स को अगर डेटा के अंदर हैं तो कौन कौन से मॉडल्स अच्छे तरीके से हैंडल कर सकते हैं, कौन सा एल्गोरिथम है जो आउटलायर से परेशान नहीं होता। So there are algorithms out there, इंशाल्लाह उनको बारी बारी देखेंगे। अभी के लिए इतना ही, और अगर आपने लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो please do it, it will help us a lot.